हाय, अगर आप अपनी weight loss डाइट में हैं और कोई low calorie easy to prepare recipe ढूंढ रहे हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है, जो कि इजी टू प्रिपेयर है, लो कैलोरी है और weightoss के लिए काफ़ी अच्छी रेसिपी है। ये रेसिपी समर्स के लिए काफ़ी अच्छी है और ये आपको एक ग्लोइंग स्किन भी देगा, आपके हेयर के लिए और आपके बॉडी के लिए काफ़ी हेल्दी और ईजी टू प्रिपेयर रेसिपी है। इसको बनाने के लिए जो भी इंग्रेडिएंट हमें चाहिए वो ईजिली आपको मिल जाएंगे आपके घर पर या फिर लोकल मार्केट में। और इस रेसिपी में कितनी कैलोरीज है, न्यूट्रिशनल इन्फो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो ये रेसिपी बनाने के लिए मैंने मूंग बीन sprouts का यूज़ किया है। ये इजीली आप घर पर बना सकते हैं। ये कैसे बनाना है इसकी रेसिपी मैं जल्द ही अपने यूट्यूब चैनल पर शेयर करूँगी। उसके बाद एक बर्तन लेना है और उसमें हमें पानी को बॉईल करना है। जब पानी में उबाल आ जाएगा तो हमें उसके अंदर sprouts को डालकर उसको दो से तीन मिनट के लिए कुक करना है। आपको पता है कि मूंग बीन sprouts में कई सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि vitamin C, vitamin K, folate, fibre and antioxidants. ये लो इन कैलोरी होती है, डाइजेशन के लिए अच्छी होती है, weightoss में हेल्प करती है, हमारे हार्ट हेल्थ के लिए भी अच्छी है। कोई डायबिटिक है, किसी को डायबिटीज़ है उसके लिए भी बढ़िया रेसिपी है, बढ़िया होते हैं मूंग बीन sprouts. थायराइड के लिए भी बढ़िया है और पीसीओडी के लिए भी अच्छा है। कोलेस्ट्रॉल किसी का हाई है तो उसके लिए भी अच्छा होता है मूंग बीन sprouts. ये ईजिली डाइजेस्ट हो जाते हैं और ये protein एंड fibre रिच होते हैं। तो यहाँ पे अच्छे से बॉईल करके इसका पानी हम अलग कर लेंगे। फिर मैंने यहाँ पे लिया है poha flattened rice. तो ये मैंने दो बड़े चम्मच लिया है। इसको हम पानी में अच्छे से थोड़ी देर के लिए सोक कर देंगे। आप पानी को निकाल देना और इसको थोड़ी देर तक दस पंद्रह मिनट तक रहने देना, तो ये अच्छे से फूल जाते हैं। उसके बाद हमको इसका यूज़ करना है। तो अभी हम अपनी रेसिपी बनाएंगे। तो सबसे पहले मूंग बीन sprouts मैंने जितने उबाले थे पूरी क्वांटिटी नहीं ली है, उसमें से हाफ कप बस मैंने लिया है। इसको हम ऐड करेंगे और उसके बाद जो सोक्ड poha है ना उसको हम ऐड कर देंगे। देखिए अच्छे से फूल चुके हैं, तो इसको हम ऐड करेंगे। और उसके बाद हमें इसमें ऐड करनी है अपने मनपसंद की सब्जियां, जो भी आपके पास घर पे मौजूद हो वो आप ऐड कर सकते हैं। प्याज, खीरा, टमाटर, हरी धनिया, हरी मिर्च, ये हम सबके घर में होती है, तो हमें यही सब्जियां, मैं यही सब्जियां ऐड कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी शिमला मिर्च वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। तो इस रेसिपी को अगर आप और हाई Protein बनाना चाहते हो तो इसमें आप पनीर ऐड कर सकते हो छोटा छोटा चॉप्ड करके, या फिर आप टोफू भी ऐड कर सकते हो, ग्रिल्ड पनीर या ग्रिल्ड टोफू भी ऐड कर सकते हो। बट मैं इसको लो कैलोरी बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें पनीर वगैरह ऐड नहीं किया है। इसमें कितनी क्वांटिटी में मैं क्या इंग्रेडिएंट यूज़ कर रही हूँ और किसमें कितनी calories है, न्यूट्रिशनल इन्फो इसमें क्या है, ये सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये Single Serving recipe है और अगर आपको इसमें कोई चीज़ पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा शिमला मिर्च भी ऐड किया है, मेरे पास था। फिर हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। अगर आप चाहें तो एप्पल साइडर विनेगर भी ऐड कर सकते हैं। ये हमारे weightoss में हेल्प करता है और इसमें विटामिन सी भी होता है। नींबू और एप्पल साइडर विनेगर दोनों weightoss में हेल्प करते हैं। फिर हम ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार। मैंने इसमें पिंक सॉल्ट और थोड़ा सा काला नमक दोनों ऐड किया है। थोड़ा सा मैंने olive oil ऐड किया जो कि optional है और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस रेसिपी के लिए आप एक अच्छा सा नाम सजेस्ट कीजिएगा कमेंट बॉक्स में, आप इसके लिए नाम सजेस्ट कर सकते हैं, इसको क्या नाम देना चाहिए। मेरी, मेरे मेरे ख्याल से ये एक तरह से salad की तरह लग रहा है तो मैं इसको poha salad का नाम दे रही हूँ। अगर आपके माइंड में कोई और नाम आता है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और ये देखिए हमारी बहुत ही अच्छी यमी सी टेस्टी सी full of nutrients and vitamins poha salad की रेसिपी बनकर तैयार है, जो कि देखने में भी काफ़ी अच्छी है। और बिलीव मी अगर आप ये ट्राई करते हैं ना, ये झटपट सी रेसिपी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी और आप इसको बनाना काफ़ी पसंद करेंगे। तो अभी आप चाहें तो इसके ऊपर से roasted peanuts ऐड कर सकते हैं। अगर आपको पीनट्स से एलर्जी है तो आप स्किप कर सकते हैं। थायराइड में बहुत से लोग पीनट्स नहीं लेते हैं तो स्किप कर सकते हैं। अच्छे से हम इसको प्रेजेंट करेंगे, थोड़ा सा इस पे से अनारदाना और हरी धनिया स्प्रिंकल करेंगे और बस हमारी रेसिपी तैयार है। तो I really hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। Do like, share and comment.